हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Seridon tablet के बारे में, जो एक एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक दवा है और साथ ही ये दवा बुखार को कम करने में भी काफ़ी मददगार है। दोस्तों, Seridon tablet को किन किन बीमारियों में, कंडीशन में लिया जाता है, कितनी मात्रा में लिया जाता है और इसे लेने के बाद क्या क्या दुष्परिणाम यानी कि साइड इफेक्ट नज़र आते हैं, इन सभी के बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मेडिसिन एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें paracetamol, कैफीन, प्रोफिफिनाजोन ये तीन साल्ट के साथ ये दवा बनाई जाती है। दोस्तों, ये दवा हर तरह के दर्द में दी जाती है, फिर चाहे वो कमर दर्द हो, पीठ का दर्द हो, जोड़ों में दर्द हो, दांतों में दर्द हो, कानों का दर्द हो या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस में होने वाला दर्द हो, तो इन सभी कंडीशन में, परेशानी में ये दवा ली जाती है। लेकिन मोस्टली ये दवा सिर दर्द में ली जाती है। दोस्तों, headach में ये दवा काफ़ी अच्छा वर्क करती है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देती है। सो सिर दर्द में यूज़ की जाने वाली ये काफ़ी पॉपुलर दवा है। दोस्तों, इसके dose की बात की जाए तो इसका dose पूरी तरह से आपके डॉक्टर तय करेंगे आपके मेडिकल कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए। लेकिन नॉर्मली इस दवा को दिन में एक बार खाना खाने के बाद एक टैबलेट ली जाती है। साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो इसके कारण नोजिया, वोमिटिंग, देन एंजाइटी, चक्कर आना, नींद न आना, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट नज़र आ सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, जिन लोगों को लीवर से या फिर किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो वे इस दवा का सेवन ना करें। साथ ही breast feeding woman, pregnant ladies इस दवा का सेवन ना करें। दवा लेने से पहले डॉक्टर से संपर्क करें। और जिनकी उम्र 12 साल से कम उम्र की है के लोग हैं, वे इस दवा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। बच्चों में ये दवा ना दें और इस दवा को कभी भी अल्कोहल के साथ ना दें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे medicine and health related videos के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।